भारत के संगीत समराट स्वामी हरिदास महराज के अस्ट आचारे थे इन में से पाँचवे आचारे का नाम रसिक बर था रसिक बर का जन्म बुंदेल खंड के सागर जिले अंतरगत गढ़ा कूटा में था अब उनकी स्मृति में गढ़ा कूटा में एक भव्य आयोजन किया जा रहा है यहाँ पर मलूक पीठा धीश्वर स्वामी राजेंदर दास जी के मुखार विंद से भक्त माल कथा का आयोजन पांच दिसंबर से बारह दिसंबर तक किया जा रहा है इस आयोजन को देश के प्रख्यात संत किशोर दास जी महराज की देखरेख में किया जा रहा है आयोजन के बारे में किशोर दास जी महराज ने क्या कहा सुनिये हमारे बुन्दिल खंड का यह परम सौभाग गए दिश्टिक सागर गड़ा कोटा रहाम जहां हमारे पूर्व रसकाचारिये स्वामी स्री भगवत रसक्दोजी महराज का प्रागट इस्थल रहा है पूर्व में उन महापुर्शों की जो समाधी इस्थल है उसका भव उद्गाटन के समंद में हमारे भारत वर्ष के सभी जगत गुरु रसकाचारिये संत आचारिये गुरु जनों का बदारपन उसके उपलक्ष में अनेका अनेक भव्व और दिव्व कारिये क्रमों को रखा गया है जिसके मुख आयोजक केबिनेट मंत्री हमारे वुपाल भारगवजी महाराज संतों की सानिद्धी उनका मंगल में आसीर वचन जो कथा रसका वर्षण करेंगे हमारे जगत गुरु मलुक पीठा दीसुर। पुझ स्री राजिंददास देवाचारी जु महाराज भगवत भागवत भक्तों का चरीत भक्तमाल के माध्यम से अपनी अम्रित सरूपा वानी रसका वर्षण करेंगे कथा क्रम में मध्यान एक वजे से साइन पाज वजे तक का कारिय कर्म रखा है और उसमें अनेका अनेक भारत वर्षण की जो भी भूतिया आएंगे संत गुरूजन उनका आसिर वचन भी उसी मद्ध में हम सब को प्राप्त होगा और पूज बागे सुरवाले महराजी उनका पदारपड़ भी है साथ तारिक को और इसी में भजन सम्राठ हमारे बाबारस का पागल स्री रसिगदाजी महराज के शिश्य स्री चित्र विहारी दाजी स्री विचित्र विहारी दाजी उनकी विशाल भब और दिब्य भजन संद्या यह कारिकरम पाँच दिसंबर से सुवारंब होगा